दोस्तों, आजकल मार्केट में एक credit card बहुत ही ज़्यादा चर्चे में है। एक कीवी एप्लीकेशन ने Axis Bank के साथ टाइप किया हुआ है और एक credit card लॉन्च किया है जिसका नाम है क्विक credit card. अब दोस्तों, ये एप्लीकेशन पूरी तरीके से लॉन्च हो चुकी है। कुछ समय पहले दोस्तों इसने अपना credit card लॉन्च किया था, तब उस एप्लीकेशन में हमें वेटिंग लिस्ट ज्वाइन करना होता था, लेकिन अभी एक credit card सबको दे रही है। ये credit card दोस्तों आपको लाइफ टाइम फ्री मिलेगा, इसमें ना ही कोई ज्वाइनिंग फीस है और ना ही कोई एनुअल फीस है। ये यूपीआई rupay credit card है दोस्तों। इस एप्लीकेशन की मदद से आप इस credit card से स्कैन एंड पे और यूपीआई ट्रांजैक्शन वगैरह कर सकते हो। अब दोस्तों ये जब नया नया लॉन्च हुआ था तब इस एप्लीकेशन में आपको वेटिंग लिस्ट ज्वाइन करनी होती थी। तो जिसने वेटिंग लिस्ट ज्वाइन कर ली थी उसको तो यहाँ पर एक credit card की ऑफर मिल रही है और अच्छी खासी लिमिट भी मिल रही है। और दूसरी बात दोस्तों कि जो लोग ऑलरेडी Axis Bank के Existing Customer है उसे तो एक credit card आसानी से मिल जाता है, लेकिन जिन लोगों ने वेटिंग लिस्ट ज्वाइन नहीं किया, जो लोग Axis Bank के कस्टमर नहीं है, वो भी इस credit card को अप्लाई कर सकता है। वो कैसे कर सकता है तो उसका प्रोसेस आज की video में मैं स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो हो सके तो ये वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखना। सो नमस्कार दोस्तों, Jaggu Gyan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्विक credit card apply करने के लिए आपके पास एक कीवी एप्लीकेशन होनी चाहिए। तो इस एप्लीकेशन की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां पर क्लिक करके आप ये वाली एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों ये एप्लीकेशन अभी कुछ समय पहले ही लॉन्च हुई है, फिर भी इसकी रेटिंग आप देखोगे तो 4.1 की रेटिंग है और पचास हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया है। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन से आप इसके credit card से यूपीआई में पेमेंट कर सकते हो। यहाँ पर आपको जो भी लिमिट मिलेगी उसे आप स्कैन एंड पे करके यूज़ कर सकते हो और यहाँ पर आप जो भी स्पेंड करोगे उस पर दो परसेंट का रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। तो दोस्तों इस तरीके से काम करती है एक कीवी एप्लीकेशन। तो चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और लाइव प्रूफ यहाँ पर credit card apply कैसे करना है उसका प्रोसेस समझ लेते हैं। तो यहाँ पर हम इसे ओपन करेंगे तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों इस एप्लीकेशन का कुछ इंस्ट्रक्शन बताया जाएगा कि आप इस credit card से चाय भी परचेस कर सकते हो, उसके अलावा स्कैन एंड पे कर सकते हो, दो परसेंट रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे और एक कार्ड दोस्तों यूपीआई credit card लेने वाला है। तो यहाँ पर दोस्तों आप एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, वो यहाँ पर हमें फिलअप करना है और वेरीफाई एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर भी दोस्तों बताया गया है कि scan and pay credit card. अब दोस्तों यहाँ पर हम नीचे स्क्रॉल करेंगे तो इस credit card का कुछ बेनिफिट बताया गया है, जिसमें सबसे पहले बताया गया है कि आप वर्चुअल kiwi credit card से आप किसी भी मर्चेंट के वहां पर स्कैन एंड पे करके यूज कर सकते हो। ये दोस्तों एक वर्चुअल credit card रहने वाला है, तो आपको वॉलेट रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी और वन परसेंट का फ्लैट कैशबैक मिलेगा और वॉलेटलेस यूजर को दो परसेंट का फ्लैट कैशबैक मिलेगा। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर नीचे आओगे तो और भी बेनिफिट बताया हुआ है जो आप यहाँ पर अपने आप देख सकते हो।
अब यहाँ पर दोस्तों आपको credit card को अप्लाई करने के लिए सिंपली गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। जैसे गेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि आपको सिंपली फोर स्टेप में एक कार्ड मिल जाएगा। पहले आपको पैन कार्ड की डिटेल दे के वेरिफिकेशन करना है, उसके बाद आपको कार्ड अप्लाई करना है, केवाईसी करना है और एक कार्ड आपको मिल जाएगा। तो सिर्फ इतना स्टेप आपको कंप्लीट करने हैं। तो सिंपली यहाँ पर हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद सबसे पहले यहाँ पर हमसे पैन कार्ड नंबर पूछा जाएगा, तो पैन कार्ड नंबर यहाँ पर हमें एंटर करना है और एक टर्म्स एंड कंडीशन वाले बॉक्स पर टिक करना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा, जिसमें हमें हमारा नाम एंटर करना है जो पैन कार्ड में हो सेम वैसा ही। उसके बाद सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है। कंटिन्यू करने के बाद यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग लगेगा और अब हमारा पैन कार्ड वेरीफाई होगा। तो यहाँ पर हमें थोड़ी देर वेट करना है। पैन कार्ड वेरीफाई हो जाने के बाद कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर दोस्तों बताया गया है कि आपको न्यू एप्लीकेशन स्टार्ट करनी है तो उसके लिए आपको तीन स्टेप कंप्लीट करने होंगे। पहले आपको पर्सनल डिटेल देनी है, उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल देनी है और तीसरे स्टेप में हमें करियर डिटेल देनी है, यानी कि हमारी एम्प्लॉयमेंट डिटेल देनी है। तो यहाँ पर सिंपल हमें गेट स्टार्ट पर क्लिक करना है। जैसे गेट स्टार्ट पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर ऊपर तीन स्टेप बताया गया है, वो तीनों हमें कंप्लीट करने हैं। तो सबसे पहले में हमें यहाँ पर दोस्तों पर्सनल डिटेल देनी है। तो पर्सनल डिटेल में सबसे पहले यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है कि हम मैरिड है या सिंगल है। उसके बाद हमारे सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा, जिसमें यहाँ पर हमें मदर का नाम एंटर करना है, यहाँ पर हमें फादर का नाम एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेस नहीं लेगा और हमारे सामने दूसरा स्टेप ओपन हो जाएगा, जिसमें हमें दोस्तों कॉन्टैक्ट की डिटेल देनी है। तो कॉन्टैक्ट की डिटेल में यहाँ पर हमें ईमेल आईडी एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद हमारे एरिया का पिन कोड नंबर पूछा जाएगा, वो यहाँ पर हमें एंटर करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों एक बात गौर करना है यहाँ पर कि आप जैसे ही यहाँ पर अपना एरिया का पिन कोड नंबर एंटर करोगे तो आपको तुरंत ही बता दिया जाएगा कि आप इसके सर्विसेबल एरिया में आते हो या नहीं हो। जैसे कि मैं यहाँ पर एक पिन कोड नंबर एंटर करता हूँ तो आप यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो, यहाँ पर बताया गया है कि your pin code is not serviceable at, यानी कि इस पिन कोड पर अभी ये कंपनी सर्विसेबल नहीं है। और यहाँ पर नीचे बताया गया है कि हम जैसे ही आपके पिन कोड पर सर्विसेबल हो गए आपको नोटिफाई किया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप अपना पिन कोड नंबर एंटर करोगे तो आपको तुरंत ही बता दिया जाएगा कि आपके एरिया में एक कार्ड सर्विसेबल है या नहीं है। अब हालांकि मेरे एरिया में भी दोस्तों यहाँ पर एक कार्ड सर्विसेबल तो नहीं है, लेकिन मैं यहाँ पर दोस्तों दूसरे एरिया का पिन कोड नंबर डाल के आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों दूसरे एरिया का पिन कोड नंबर डाला तो ये दोस्तों यहाँ पर सर्विसेबल हो चुका है। पिन कोड सर्विसेबल हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमें नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो हमसे यहाँ पर दोस्तों हमारा मिलिंग एड्रेस पूछा जाएगा। तो मिलिंग एड्रेस में यहाँ पर हमारा एड्रेस और यहाँ पर हमारा लोकेलिटी वगैरह एंटर कर देना है और नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट पेज में दोस्तों हमसे ये पूछ रहे हैं कि क्या आप रेंट में रहते हो, आपके पास खुद का घर है या आप पेरेंट्स के साथ रहते हो या कोई अदर जगह पर रहते हो, जो भी हो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद थोड़ी प्रोसेसिंग लेगी और हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर हमें करियर डिटेल देनी है। तो करियर डिटेल में सबसे पहले हमें टाइप करना है कि हम सेल्फ पर्सन है या सेल्फ एम्प्लॉय, यानी कि हम बिजनेस करते हैं या कोई एम्प्लॉयर है। तो यहाँ पर जो भी हो एग्जैक्टली सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम बिजनेस ओनर पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमसे बिजनेस का नाम पूछा जाएगा, तो यहाँ पर हमें एंटर करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हमारा एक्सपीरियंस पूछा जाएगा कि आपका बिजनेस कितने सालों से है।
तो यहाँ पर हमें ईयर सेलेक्ट करना है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि आपका बिजनेस प्राइवेट लिमिटेड है, सोलो पार्टनरशिप है या पार्टनरशिप फॉर्म है, इनमें से जो भी हो सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट हमारे पास कौन सी चीज़ का बिजनेस है वो यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है। उसके बाद नेक्स्ट दोस्तों हमारे ऑफिस का पिन कोड नंबर यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद नेक्स्ट करना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमारे यहाँ पर ऑफिस का एड्रेस देना है। यहाँ पर हमें एड्रेस एंटर करना है और यहाँ पर हमारी लोकेलिटी एंटर करनी है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों हमारी ईयरली इनकम एंटर करनी है और नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट करेंगे तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें हमारा एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा जाएगा। तो यहाँ पर हमें बताना है कि हम अंडर ग्रेजुएशन है, ग्रेजुएशन है या पोस्ट ग्रेजुएशन है, जो भी हो यहाँ पर हमें सिलेक्ट करना है। तो हमारे सामने अगला पेज ओपन होगा जिसमें दोस्तों यहाँ पर हमें एक नोटिस मिलेगी जिसमें सिंपली यहाँ पर हमें ओके पर क्लिक करना है। जैसे ओके करेंगे तो हमने यहाँ पर पीछे जो भी डिटेल फिल की है वो सारी हमारे सामने रिव्यू के लिए आ जाएगी। इसे हमें एक बार कंफर्म कर लेना है। उसके बाद नीचे यहाँ पर एक टर्म्स एंड कंडीशन वाला बॉक्स दिखेगा, उस पर क्लिक करना है और सबमिट विथ ओटीपी पर क्लिक कर देना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी Axis Bank के द्वारा सेंड किया जाएगा। तो हमें यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है। तो आप देख सकते हो हमारा ओटीपी यहाँ पर फिल हो चुका है ऑटो में ही। हमें यहाँ पर वेरीफाई एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर हम वेरीफाई एंड प्रोसेसिंग पर क्लिक करेंगे तो अब यहाँ पर हमारी एप्लीकेशन प्रोसेसिंग में जाएगी, हमारा क्रेडिट स्कोर और एलिजिबिलिटी चेक होगी और तुरंत ही हमें बता दिया जाएगा कि हम एक credit card लेने के लिए एलिजिबल है या नहीं है। तो हमें यहाँ पर थोड़ी देर वेट करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो हमारा एप्लीकेशन यहाँ पर रिजेक्ट हुआ है। यहाँ पर बताया गया है your card is not approve. दोस्तों हमें रिजेक्शन क्यों मिला है उसका रीज़न भी यहाँ पर बताया गया है, जिसमें बताया गया है कि आपका क्रेडिट स्कोर लो हो सकता है, आपने पास्ट में बहुत ज़्यादा लोन ले रखी है या आपने लोन के लिए या credit card के लिए इंक्वायरी ज़्यादा की हुई है, तो इसलिए दोस्तों मुझे यहाँ पर रिजेक्शन मिला है। तो मेरा सिबिल स्कोर दोस्तों डाउन है और मैं दोस्तों वीडियो बनाने के लिए बार बार लोन अप्लाई करता रहता हूँ अलग अलग एप्लीकेशन में और अलग अलग credit card के लिए भी अप्लाई करता रहता हूँ, तो मेरे सिबिल में इंक्वायरी ज़्यादा रहती है, तो इसी वजह से दोस्तों मुझे यहाँ पर कार्ड नहीं मिला। अब अगर दोस्तों आप Axis Bank का Existing Customer हो गए तो, तो आपको यहाँ पर आसानी से कार्ड मिल जाएगा, क्योंकि आपकी डिटेल ऑलरेडी Axis Bank के पास होती है तो उसे फेच करके यहाँ पर आपको तुरंत ही लिमिट दी जाती है। लेकिन अगर आप Existing Customer नहीं होते हो तो आपको इतने स्टेप कंप्लीट करने होते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मुझे तो रिजेक्शन मिला है, लेकिन अगर आपको यहाँ पर अप्रूवल मिलता है तो आगे आपको क्या स्टेप कंप्लीट करने होते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अगर आप यहाँ पर अप्रूव हो गए तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको डिजिटल वीडियो केवाईसी करना होगा। वीडियो केवाईसी करने के लिए यहाँ पर स्टार्ट वीडियो केवाईसी पर क्लिक करेंगे तो आपको रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा Axis Bank के एक ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहाँ पर दोस्तों यहाँ पर इंस्ट्रक्शन बताया जाएगा वीडियो केवाईसी के लिए। उसे आपको फॉलो करते हुए वीडियो केवाईसी कर देनी है। वीडियो केवाईसी में आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आप I am ready पर क्लिक करोगे तो आपका वीडियो केवाईसी स्टार्ट हो जाएगा, जिसमें सामने Axis Bank का कोई भी एक बंदा रहेगा जो आपसे आपका नाम पूछेगा, आपसे पैन कार्ड पूछेगा, आपको उन्हें अपना पैन कार्ड दिखाना होगा, तो आपका वीडियो केवाईसी यहाँ पर सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद आपकी एप्लीकेशन अपलोड हो जाएगी। उसके बाद तीन से चार दिन का समय लगता है दोस्तों यहाँ पर आपको एलिजिबिलिटी मिलने में। एलिजिबिलिटी जब मिलेगी तो आपको व्हाट्सएप में एक नोटिफिकेशन मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको कितनी लिमिट मिली है वो बता दी जाएगी।
और आपको मेल द्वारा भी दोस्तों उसमें बता दिया जाता है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको एक credit card मिल जाता है। अब दोस्तों इस लिमिट को भी आपको एक्टिवेट करना होता है, लेकिन मुझे उसका पूरा प्रोसेस नहीं मालूम। तो अगर आप किसी को भी यहाँ पर एक credit card मिला है तो उसका प्रोसेस मुझे प्लीज़ बताना, ताकि मैं वीडियो द्वारा और लोगों को भी बता सकूँ, जिससे उसको भी हेल्प मिल सके। तो इस तरीके से दोस्तों आप कीवी ऐप का या एक्सिस बैंक भी credit card को अप्लाई कर सकते हो। हालांकि हमारा तो एप्लीकेशन यहाँ पर रिजेक्ट हो चुका है, फिर भी हम दोस्तों हम चाहे तो इस एप्लीकेशन का यूज़ कर सकते हैं। हमारे सेविंग बैंक अकाउंट यहाँ पर ऐड करके यूपीआई या स्कैन एंड पे करके यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के video में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और ऐसे ही धमाकेदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।